हेलो दोस्तों, GS VAANI में आप सभी का स्वागत है। मैं आपका एजुकेटर यश चंद्रा। हमारे GS VAANI चैनल पे यह एक नया प्रोग्राम आज लॉन्च हो रहा है उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2024 के लिए, जो आपकी कांस्टेबल की भर्ती आई हुई है। 60,000 से अधिक वैकेंसी है। एक बहुत ही सुनहरा मौका है और इस मौके को बिल्कुल मत जाने दीजिए। आप जितने भी हमारे छात्र छात्राएँ हैं यहाँ पर, मैं सभी से गुजारिश करता हूं कि आप सब पूरे तन मन धन से तैयारी करिए और बहुत जल्दी अपने वर्दी का सपना साकार करिए। जैसा कि हमारा यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक जो है वाक्य हमने इस्तेमाल किया है अपने चैनल के, संकल्प आपका और सहयोग हमारा। आप संकल्प लीजिए, उसको आगे बढ़ने के लिए निरंतर प्रयास करने के लिए तैयार रहिए। हमारी तरफ से आपको इतना सहयोग मिलेगा कि आप रिटन एग्जाम में अच्छे मार्क्स के साथ क्वालिफाई कर जाएंगे। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती आयोग यहाँ पर न केवल कांस्टेबल की भर्ती निकाला हुआ है, बल्कि एएसआई की भी, उप निरीक्षक की भी वैकेंसी आ चुकी है। इसी के साथ ही हम जो अभी आपका एक मॉक टेस्ट प्रारंभ कर रहे हैं, यह केवल कांस्टेबल के लिए ही नहीं, यूपीएएसआई में भी यह सहयोग देने वाला है। लेकिन हम प्रयास करेंगे कि आपके लिए यूपीएएसआई के लिए भी एक अलग से सीरीज जल्द ही प्रारंभ करने वाले हैं। तो चलिए, आप सभी को मैं पहले ही आप सबको शुभकामना दे देना चाहता हूं कि आप सब मान के चलिए कि बहुत जल्दी आपके बदन पे वर्दी होने वाली है। उत्तर प्रदेश पुलिस में आप सभी बहुत जल्दी भर्ती होने वाले हैं। आशा करता हूं आप सभी भी हमारा सहयोग करेंगे। हमारे चैनल को ढेर सारे उन प्रतिभागियों तक पहुंचाने का प्रयास करिए जिन तक अच्छा कंटेंट नहीं पहुंच पा रहा है, या फिर बहुत ऐसे प्रतिभागी हैं जो पैसे देके कोर्स नहीं खरीद सकते हैं। बहुत ऐसे प्रतिभागी हैं जो बहुत दूर दराज के इलाके में रहते हैं, इवन उनके पास बुक्स खरीदने के लिए भी पैसे नहीं होते। तो मैं आप सबसे दरख्वास्त करता हूं, रिक्वेस्ट करता हूं, हमारी वीडियो को उन तक पहुंचाने का प्रयास करें। उनके भी सपने को साकार करने में आप मदद करिए। और हमारा चैनल GS VAANI पूरी तरह से निःशुल्क तैयारी करा रहा है। कोई भी आप परीक्षा देंगे हमारे चैनल पे, उस परीक्षा के लिए फ्री, निःशुल्क, मुफ्त पूरी तरह से तैयारी कराई जाएगी। जबकि आप देख रहे होंगे बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म हैं जहां पर आपको दो चार टेस्ट फ्री में करवाने के बाद वहां पर लिखा रहता है अगर आप लेना चाहते हैं कोर्स हमारा तो इतने रुपए पे करिए, कहीं 2000, 4000, 6000, 8000। लेकिन हमारे चैनल पे गुणवत्ता से, क्वालिटी से बिल्कुल समझौता नहीं किया जाता और उसके साथ साथ बिल्कुल निःशुल्क रहता है। तो निःशुल्क मिल रहा है और अगर क्वालिटी भी है तो निस्संदेह आप सभी को अप्रोच करना चाहिए। हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सहयोग दीजिए। अगर चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए।
अगर आप चाहते हैं कि अपनी स्वेच्छा से कुछ अगर सहयोग करना चाहते हैं तो उसमें ज्वाइन बटन होता है, आप उसे दबा सकते हैं, अन्यथा केवल आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन दबा लीजिएगा जिससे कि आने वाले प्रत्येक टेस्ट सीरीज की इंफॉर्मेशन आप तक पहुंच जाए। क्योंकि एक दो बच्चों की शिकायत थी सर उस पर ज्वाइन बटन पे आप पे करना पड़ेगा, तो बिल्कुल पे नहीं करना है। अगर आप ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं तो कोई बात नहीं है, बिल्कुल फ्री में सारे कोर्सेज आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए इसी के साथ आज अपने इस मॉक टेस्ट का पहला प्रश्न आपके लिए लेके आए हैं। भरोसा करिए साथियों, यहां पर जो भी आपको मिलने वाला है कंटेंट, बहुत शानदार कंटेंट मिलने वाला है। साथ ही साथ अभी तक आपको चैनल पे बहुत कम जगहों पर मिलेगा कि gk के साथ साथ gk के साथ साथ करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। एक साथ दोनों तैयारी चलेगी, एक तरह से डबल धमाका होने वाला है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं, पहले प्रश्न की ओर देखते हैं। हमारा इतिहास से यह प्रारंभ है, बाकी सारे विषय को हम बहुत जल्दी आपके सामने लेके आने वाले हैं। वेदों की संख्या कितनी है? ठीक है, how many Vedas are there, ठीक है, कितनी संख्या है वेदों की? दो, चार, तीन, पांच। आप सभी ये जानते होंगे, ज्यादातर विद्यार्थी जानते होंगे। एक चीज आप लोगों से दरख्वास्त करूंगा, अगर आप देख रहे हैं वीडियो तो कमेंट कर दिया करिए, अपने उत्तर को कमेंट बॉक्स में बता दिया करिए, उसके बाद तो हम इसको एक्सप्लेन करेंगे ही। तो कितनी है संख्या वेदों की? वेदों की संख्या चार है। चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं। वेदों की संख्या चार है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इन चारों वेदों को संहिता कहा जाता है। ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद को वेदत्रयी कहा जाता है। वेदत्रयी क्यों कहा जाता है? क्योंकि बाकी जो आपका अंतिम एक वेद होता है जिसे अथर्ववेद कहा जाता है, इसकी रचना पोस्ट वैदिक एज में हुई थी। पोस्ट वैदिक एज में इसकी रचना हुई, इसलिए इसे वेदत्रयी में शामिल नहीं किया जाता है। The number of Vedas is four, Rigveda, Yajurveda, Samaveda, Atharvaveda. These four Vedas are called Samhita. Rigveda, Samaveda and Yajurveda are called Vedatrayi. आपसे यह प्रश्न पूछा जाता है, कई परीक्षाओं में भी पूछा जा चुका है अभी तक। ऋग्वेद के किस मंडल में सूर्य देवता सावित्री को समर्पित प्रसिद्ध गायत्री मंत्र का उल्लेख है? In which mandal of Rigveda is famous Gayatri mantra dedicated to sun god Savitri mentioned? किसमें? नौवें मंडल में, दसवें मंडल में, तीसरे मंडल में या फिर ग्यारहवें मंडल में? In the ninth division, in the tenth division, in the third division, in the eleventh division. किसमें किया गया है? तो यह प्रक्रिया किसमें है? तो किसमें बताया गया है? तीसरे मंडल में बताया गया है। विश्वामित्र द्वारा रचित ऋग्वेद के तीसरे मंडल में सूर्य देवता सावित्री को समर्पित प्रसिद्ध गायत्री मंत्र है।
इसके आठवें मंडल की हस्तलिखित ऋचाओं को खिल कहा जाता है। इस वेद से आर्य की राजनीतिक प्रणाली, इतिहास और ईश्वर की महिमा के बारे में जानकारी मिलती है। The third mandal of Rigveda compose by Vishwamitra contain the famous Gayatri Mantra dedicated to the sun god Savitri. The handwritten hymns of its eighth mandala are called Khil. This Veda provides the information about the political system, history and glory of God of the Aryans. किस वेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है? Which Vedas is called the father of Indian music? Yajurveda, Atharvaveda, Rigveda या फिर सामवेद। यहां पर आप देख सकते हैं अंग्रेजी में बाइलिंगुअल बना रहे हैं तो आसान होगा बाकी दोस्तों के लिए। सही विकल्प क्या होगा? सही विकल्प होगा विकल्प डी, सामवेद। इसे भारतीय संगीत का जनक भी कहा जाता है। साम का शाब्दिक अर्थ है गान। वेद में मुख्यतः यज्ञों के अवसर पर गाए जाने वाले ऋचाओं, मंत्रों का संकलन है इस वेद में। इसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है। और एक चीज आपको बता दूं जानकारी के लिए, इसमें सामान्य रूप से ऋग्वेद के और यजुर्वेद के मंत्रों का ही संकलन किया गया है। He is also known as the father of Indian music. Sam literally means a song. This Veda is compilation of hymns mantras sung mainly on the occasion of sacrifice. Its compilation is based on the Rigveda. आर्यों का मूल निवास स्थान था। What was the original habitat of the Aryans? उत्तरी प्रदेश, एशिया माइनर, भूमध्य सागरीय तट, सप्त सैंधव प्रदेश। उत्तरी प्रदेश उत्तर नहीं होगा, north, north region, Asia Minor, Mediterranean coast और सप्त सैंधव प्रदेश। अलग-अलग विद्वानों के द्वारा अलग-अलग मत इस पे दिए गए हैं, लेकिन इस प्रश्न के संदर्भ में एशिया माइनर सही है। एशिया माइनर की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं यह जो तुर्की ईरान का एरिया है, इस तरह के क्षेत्र से आप बढ़ेंगे तो इस क्षेत्र को, यहां पर तुर्की के इस रीजन को एशिया माइनर कहा जाता है। ऐसा इसलिए कहा जाता है कि यहां पर एक 1400 ईसा पूर्व, 1400 ईसा पूर्व का बोगोज कोई अभिलेख प्राप्त होगा, होता है। बोगोज कोई अभिलेख प्राप्त होता है। इसमें दो राजाओं का जिक्र होता है, एक हित्ती राजा रहते हैं और एक मितिन्नी राजा, ठीक है। तो इन यहाँ के राजा, तो इन दोनों राजाओं के बीच युद्ध होता है। युद्ध अनिर्णायक रहता है, दोनों के बीच संधि होती है। संधि की स्थिति में जो हमारे वैदिक देवता हैं इंद्र, वरुण।
नासत्य और मित्र, इन राजाओं को इस युद्ध में, इस युद्ध में जब संधि की जाती है तो इन देवताओं को साक्षी बनाया जाता है। तो इससे एक बात पता चलती है कि हमारे भी जो वैदिक लिटरेचर है हमारा, जो हमारे वैदिक ग्रंथ हैं, उनमें भी हमारे इन देवताओं का उल्लेख है। और अगर उन्हीं देवताओं का उल्लेख यहाँ किया जा रहा है तो कहीं न कहीं ये माना जा सकता है कि जो भारत में आर्यंस थे और जो यहाँ के जो है निवासी थे, दोनों में कोई न कोई समानता अवश्य रही होगी। गायत्री मंत्र संबंधित है। इस गायत्री मंत्र रिलेटेड ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद या फिर अथर्ववेद किससे संबंधित है? आप सही विकल्प बता सकते हैं, बाकी तो मैं डिटेल बता ही रहा हूं। सही विकल्प किससे संबंधित है? ऋग्वेद से संबंधित है। विश्वामित्र के द्वारा है रचा गया था। सामान्य रूप से क्या बोला जाए, जो मंत्र होते थे वह किसी न किसी ऋषि के द्वारा ही रचे गए होते हैं। ऋग्वेद के तीसरे मंडल में सूर्य देवता सवित को समर्पित प्रसिद्ध गायत्री मंत्र है। नौवें मंडल में देवता सोम का उल्लेख है। यहां पर देवता सोम की जब बात करते हैं तो एक प्रकार की औषधि भी आती है जिसे सोम रस कहा जाता है। आर्यंस क्या करते थे? विशेष अवसर पर, किसी उत्सव पे, किसी प्रकार के धार्मिक समारोह में इस औषधि का पान किया करते थे। इसे आज के समय में मदिरा का आप नाम दे सकते हैं, लेकिन इसके विषय में कंफर्म नहीं कहा जा सकता कि ये मदिरा ही थी। The third mandal of Rigveda compose by Vishwamitra contain of famous Gayatri Mantra dedicated to the sun god Savit. The deity Soma is mentioned in the its ninth mandala. सत्यमेव जयते उक्ति कहां से ली गई है? From where is the phrase सत्यमेव जयते टेकन? कहां से लिया गया है? छांदोग्य उपनिषद, मुंडकोपनिषद, मनुस्मृति या फिर ऋग्वेद से। From the Chandogya Upanishad, from the Mundaka Upanishad, from Manusmriti, from Rigveda. सही विकल्प हमारा यहाँ क्या होगा? सही विकल्प बी होगा, यानी कि मुंडकोपनिषद से लिया गया है। भारत के प्रतीक के नीचे अंकित भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते मुंडक उपनिषद से लिया गया है। इस आदर्श वाक्य का अर्थ है सत्य की ही जीत होती है। यह देवनागरी लिपि में लिखा गया है। मुंडकोपनिषद को हिंदू धर्म के 108 उपनिषदों के मुक्तिका सिद्धांत में नंबर 5 के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। दोस्तों, यहां मैं अपने चैनल की बात नहीं कर रहा हूं, ना अपने कंटेंट की। सब लोग बेहतर देने का प्रयास करते हैं, लेकिन यकीन मानिए मैंने कई लोगों का कंटेंट देखा है और कई लोगों के साथ मैं काम कर चुका हूं। अभी भी करंटली मैं कई इंस्टीट्यूट में वर्क कर रहा हूं।
कहीं भी आपको इस लेवल का ना कंटेंट मिलेगा ना इस लेवल का प्रश्न मिलेगा। जो प्रश्न यहाँ डिजाइन किया गया है उस प्रश्न की कोई तोड़ ही नहीं है। और यकीन मानिए, जो भी आप पेपर देने जा रहे हैं पुलिस एसआई, एएसआई का या फिर कांस्टेबल का, इस प्रकार के प्रश्नों से अवश्य भेंट होगी आपकी। और अगर आप हमारे चैनल के विद्यार्थी हैं, छात्र हैं, तो निस्संदेह इस प्रकार के प्रश्नों के प्रति बहुत सहज रहेंगे आप। नो डाउट अन्य भी बहुत सारे लोग हैं, आप सब सफल होंगे चाहे जहां से पढ़ रहे हों, लेकिन हमारे चैनल की क्वालिटी के हम कभी भी क्वालिटी के साथ कोई समझौता नहीं करते हैं। The national motto of Indian, Indian inscribed below the emblem of India is taken from the Mundaka Upanishad. The meaning of this motto is that truth alone prevails. It is written in Devanagari script. In Mundaka Upanishad is listed as number of 5 in Muktika doctrine of the 108 Upanishad of Hinduism. Rigveda का नौवां मंडल किस एक को समर्पित सूक्तों का संग्रह है? The ninth mandal of Rigveda is a collection of hymns dedicated of which one? Som देवता, अग्नि देवता, वरुण देवता या फिर इंद्र देवता। किसे समर्पित है ऋग्वेद का नौवां मंडल? तो यह समर्पित किसे? सोम देवता को समर्पित है। ऋग्वेद का नौवां मंडल में सोम संबंधी सूक्तों का संग्रह है। इसमें 114 सूक्त हैं जो सोम, सोम पवन, सोमपान, सोम की शुद्धि को समर्पित है और जो वैदिक धर्म की पवित्र औषधि है। The ninth mandal of Rigveda contain collection of Soma related hymns. It's concern 114th hymns dedicated to Sompavan, Soma purification, which is sacred medicine of the Vedic region. उत्तर वैदिक काल में इंद्र का स्थान किस देवता को मिला? Which god got the place of Indra in the Vedic period? Varun, Prajapati, Vishnu और महेश। काल वैदिक काल पूछ रहे हैं, उत्तर वैदिक काल में इंद्र का स्थान किसे मिला है? तो इंद्र किसको मिला है इसका स्थान? प्रजापति को इनका स्थान मिला है। प्रारंभिक वैदिक काल के इंद्र और अग्नि जैसे देवताओं ने अपना महत्व खो दिया। बाद के वैदिक काल में प्रजापति, जिन्हें निर्माता भी कहा जाता है इस मृत्यु लोक का, विष्णु रक्षक के तौर पर और रुद्र विनाशक के रूप में प्रमुख हो गए। The god of early Vedic period in like Indra and Agni lost their importance. In the later Vedic period Prajapati creator, Vishnu protector and Rudra destroyer become a prominent, यानी कि इनका स्थान बदल गया था। यह एक प्रश्न बहुत स्टैंडर्ड क्वेश्चन है और यह आपके एएसआई में पूछे जाने की पूरी संभावना है। निम्न में कौन सा कथन असत्य है? Which of all, uh, which of the following statement is false?
उत्तर वैदिक काल तक समाज स्पष्ट रूप में चार वर्णों में विभाजित हो गया था। By the later Vedic period the society was clearly divide into four varnas. क्या यह असत्य है? उत्तर वैदिक काल में गोत्र प्रथा का प्रचलन शुरू हुआ था। The practice of gotra system started in the late Vedic period. क्या यह असत्य है? उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों को सभा में प्रवेश की अनुमति थी, जबकि ऋग्वैदिक काल में ऐसा नहीं था। The late Vedic period women are allowed to enter the sabha, whereas in the Rigveda period is what was not so. Bharat में लोहे का प्रयोग पहला साक्ष्य उत्तर प्रदेश के अतरंजी खेड़ा 800 ईसा पूर्व में मिला। The first evidence of use of iron in India found from Atranji Khera in Uttar Pradesh 1800 BC. अब इसमें से सही विकल्प कौन सा है? देख, असत्य कौन सा है? असत्य है विकल्प सी। क्यों? उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों को सभा में प्रवेश की अनुमति थी कह रहे हैं, जबकि ऋग्वैदिक काल में ऐसा नहीं था, तो गलत है। क्यों? क्योंकि ऋग्वैदिक कालीन समाज ज्यादा लिबरल था और सभा और समिति में स्त्रियों के प्रवेश को बिल्कुल मनाही नहीं थी। उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों को सभा में प्रवेश की अनुमति थी, जबकि ऋग्वैदिक काल मामला ऐसा नहीं था। उत्तर वैदिक काल में स्त्री गिरती हालात हमारा ध्यान आकर्षित करती है। ऋग्वैदिक काल के संदर्भ में बेनी प्रसाद लिखते हैं, संगठक में सैद्धांतिक व्यवहारिक रूप से स्त्री का कद ऊंचा था, किसी तरह का पर्दा नहीं था। साधारण जीवन के अलावा समाज में मानसिक और धार्मिक नेतृत्व भी स्त्रियों के हाथ में था। वह जीवन स्वेच्छा से जीती थी। धार्मिक प्रवृत्ति की स्त्रियों को अपनी इस प्रवृत्ति के अनुसार चलने में कोई रोक टोक नहीं थी। अनेक ऋषियों की रचनाएं ऋग्वेद में भी हैं, तो इस हिसाब से वह विकल्प हमारा असत्य था। यहाँ यह जो है गलत तरीके, थोड़ा फॉर्मेट इसका गलत हो गया है। यहाँ वैदिक काल में थी, उत्तर वैदिक काल में नहीं थी। In the post Vedic period women are allowed the inter sabha, whereas the Rigvedic period is not so. यही पीरियड जो असत्य है। Decline the condition of women in post Vedic period attract our attention. In context the Rigveda period, Doctor Beni Prasad write the status of women in the organization was high theoretically and practically. There was no certain no curtain, sorry, no curtain यानी पर्दा प्रथा नहीं। Apart from ordinary life, mental and religious leadership in society was also in the hand of women. They live life voluntary. There was no restriction on religious women to follow their tendency. So the composition of many sages are also included in the Rigveda. चलिए अगला प्रश्न, किस वेद की रचना गद्य एवं पद्य दोनों में की गई है? Which Veda is compose in both prose and verse? ठीक है, कौन सा इसमें देखते हैं, <clears throat> ऋग्वेद की, यजुर्वेद की, सामवेद या फिर अथर्ववेद। तो सही बात है यहाँ पे कौन सा, यजुर्वेद की रचना, one of the four Vedas. ठीक है, यजुर्वेद की रचना की गई है। यजुर्वेद एक ऐसा वेद है जो गद्य और पद्य दोनों में है। यजुर्वेद में यज्ञों के नियमों एवं विधि विधानों का संकलन मिलता है। इसमें बलिदान विधि का भी वर्णन है।
It is a Veda that is both in prose and verse. Yajurveda contain a compilation of the rules and regulation of sacrifice. It also describe the sacrifice method. Rigveda काल में हिमालय पर्वत को क्या कहा जाता था? What was the Himalayan mountain called in the Rigvedic period? Mojavant, Swat, Maruvarman या इनमें से कोई नहीं। सही विकल्प क्या होगा? मोजवंत कहा जाता था। हिमाल ऋग्वेद में हिमवंत को, हिमवंत नाम का एक पर्वत का उल्लेख मिलता है जिसकी पहचान हिमालय से की जाती है। इसकी एक ऊंची चोटी का नाम मुंजवंत था उल्लेख, जहां से आर्य लोग सोम नामक वनस्पति प्राप्त करते थे, उससे अपना सर्वाधिक प्रिय पेय सोमरस का निर्माण करते थे। In Rigveda there is mention of mountain called the Himavant which is the identify with the Himalayas. One of its taller is mentioned to be Munjavant from where the Aryans obtained plant called Soma and from it they used to make Somras their favorite drink. Gayatri मंत्र की रचना किसने की थी? गायत्री मंत्र Vashishtha, who compose the Gayatri Mantra? Vashishtha ने किया था, विश्वामित्र ने, इंद्र ने या फिर परीक्षित ने? किसने किया था? सही विश्वामित्र ने किया था। ऋग्वेद में कितने सूक्त हैं? How many hymns are there Rigveda? 1028, 1017, 1128 या फिर 1020। सही विकल्प होगा 1028। सूक्तों में के सुव्यवस्थित ज्ञान के संग्रह को ऋग्वेद कहा जाता है। इसमें 10 मंडल, 1028 सूक्त, वालखिल्य पाठ के 11 सूक्त सहित और 10,462 ऋचाएं हैं। इस वेद में भजनों को पढ़ने वाले, भजन के बजाय यहाँ पे जो है मंत्रों को बोला जाए तो अच्छा है, मंत्रों को पढ़ने वाले ऋषि को होत्री कहा जाता है। इस वेद में हमें आर्यों की राजनीतिक व्यवस्था, इतिहास और ईश्वर की महिमा के बारे में जानकारी मिलती है। विश्वामित्र द्वारा रचित ऋग्वेद के तीसरे मंडल में सूर्य देवी सावित्री को समर्पित प्रसिद्ध गायत्री मंत्र है। इसमें नौवें मंडल में हस्तलिखित ऋचाओं को खिल कहा जाता है। सोम देवता का उल्लेख इसमें नौवें मंडल में किया गया है। ऋग्वेद के दसवें मंडल में चार वर्णों का भी उल्लेख है। The collection of systematic knowledge of the Sukta is called the Rigveda. It contain, it consists of 10 mandala, 1028 suktas, including the 11 sukta of the Valakhilya text and 10,462 hymns. A sage who received the hymn of this Veda is called the Hotri. From the Veda, we get information about the political system, history and glory of the god of Aryans. Third, uh, the third mandala of Rig Veda composed by the Vishwamitra contained the famous Gayatri Mantra dedicated to Surya Deva and Savitri. The handwritten hymn of its the eighth mandala are called the Khil. Soma Devata is mentioned in the ninth mandala. Four varna are mentioned in the tenth mandala of the Rig Veda.
निम्नलिखित में से किसने आर्यों के आदि देश आर्कटिक प्रदेश के बारे में लिखा? Who among the following wrote about the Arctic, यहाँ रीजन लिखा है, Arctic region of the Aryans होना चाहिए, ठीक है। तो शंकराचार्य, एनी बेसेंट, विवेकानंद या फिर बाल गंगाधर तिलक, इनमें से कौन सही विकल्प होगा? सही विकल्प होगा बाल गंगाधर तिलक जी ने। आर्यों का आदिदेश उत्तरी ध्रुव में है मानने वाले सर्वप्रथम विद्वान बाल गंगाधर तिलक जी थे। <clears throat> इन्होंने अपना विचार अपनी पुस्तक Arctic home of the Aryans में दिया। तिलक ने लिखा, आर्यों ने ऋग्वेद की रचना सप्त सैंधव प्रदेश में किया था। The first scholar of believe in the origin originally country of Aryan in the North Pole was Pandit Bal Gangadhar Tilak. Tilak has given the idea of this book Arctic Home of Aryans. Tilak has written that the Aryans composed the Rigveda in the Sapta Sindhu region. Pataliputra नगर का संस्थापक था। Who was the founder of Pataliputra city? Bimbisara, Ajatashatru, Udayin या फिर धनानंद। तो पाटलिपुत्र का संस्थापक उदयन को माना जाता है। उदयन हर्यकवंशी अजातशत्रु का पुत्र, 461 ईसा पूर्व से 445 के बीच में इसने जो है शासन किया था और इसने पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी में, इसके पीछे वजह था, यह क्या था, गंगा और सोन नदी के संगम पे स्थित था बीच में। तो इससे क्या होता था कि नगर के दोनों तरफ इतनी बड़ी दोनों नदियों के होने की वजह से नगर पाटलिपुत्र एक छावनी के तौर पर पहले से विकसित किया था, लेकिन बाद में यह एक साम्राज्य की राजधानी भी बन जाती है। तो पूछा जा सकता है किन नदियों के बीच में है। किस शासक की उपाधि कुणिक थी? Which ruler had the little Kunik? Ajatashatru, Udayin, Kalashoka या महापद्मनंद? तो ये किसका था? अजातशत्रु का। मगध के शासक अजातशत्रु अपने पिता की हत्या करने के बाद सिंहासन पर बैठा, इसलिए इसे इतिहास में कुणिक पितृहंता के नाम से भी जाना जाता है। Ajatashatru the ruler of Magadha ascended the throne after killing his father. That is why in historian it, it is known as the Kunik, Pitrihanta. Sikandar के समय मगध का किसका शासन था मगध पर? Who ruled Magadha during the reign of Alexander? Mahapadmananda, Dhanananda, Chandragupta Maurya या फिर पोरस। तो किसका शासन था? यहां पर धनानंद का शासन होना चाहिए, ये बताया जा रहा है। तो धनानंद का शासन था। सिकंदर ने भारत के आक्रमण के समय मगध पर एक शक्तिशाली राज्य था जिस पर धनानंद नामक राजा शासन करता था। धनानंद की सेना लगभग 6 लाख सैनिक थे, ऐसा बताया जाता है। धनानंद उस समय शासक था और इसी समय क्या होता है, उत्तर से सिकंदर आता है। हालांकि धनानंद से इसके युद्ध का कोई जिक्र नहीं मिलता कि युद्ध हुआ था इनके बीच में, लेकिन यह इनके साथ बड़े ही नॉर्मल सामान्य संबंध थे। इसी दौरान चंद्रगुप्त और चाणक्य जो है अपने षड्यंत्र की रचना कर रहे थे। धनानंद के अत्याचारों से जनता को बचाने की इन्होंने एक योजना बनाई थी और कहा ऐसा जाता है, इसके कोई लिखित प्रमाण साक्ष्य उपलब्ध नहीं है, कि चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य धनानंद के खिलाफ गए सिकंदर से मदद मांगने और सिकंदर ने इनको पकड़ के जेल में डाल दिया, ठीक है, कि भड़काने के जुर्म में, क्योंकि यह दुश्मन नहीं मानता था धनानंद को। उसके बाद क्या होता है, किसी तरह ये लोग जान बचा के वहां से अपना भागते हैं।
At the time of Alexander invasion in of India, Magadha was the powerful kingdom which was ruled by a king named the Dhanananda. There were about the six lakh soldier in the Dhanananda army. Kalashoka की राजधानी थी। What was the capital of Kalashoka? Vaishali, Rajgriha, Pataliputra, Avanti. सही विकल्प यहाँ पे क्या होगा? सही विकल्प होगा यहाँ राजगृह। कालाशोक की राजधानी थी। What was the capital of Kalashoka? Vaishali, Rajgriha, Pataliputra या फिर अवंती। सही विकल्प क्या होगा? सही विकल्प होगा पाटलिपुत्रा। कालाशोक काकवर्ण शिशुनाग का पुत्र था, जो उसकी मृत्यु के बाद मगध पर शासक बना। मगध का महावंश में एक जो कि बौद्ध ग्रंथ है, इसे कालाशोक तथा पुराणों में से काकवर्ण कहा गया। कालाशोक ने अपनी राजधानी को पुनः पाटलिपुत्र स्थानांतरित करवा दिया। इसने 28 वर्षों तक शासन किया। Kalashoka Kakavarna was the son of the Shishunaga who become the ruler of Magadha after his death. In the Magadh, Magadh, in the Magadha it has been called the Kakavarna. Sorry, यहाँ पे महावंश होना चाहिए, महावंश है ये, महावंशा लिख गया है, महावंश होना चाहिए। In Kalashoka and in the Purana जो है, जो है कालाशोक पुराण में कहा गया। Kalashoka had the shifted his capital back the Pataliputra, he ruled the for 28 year. किस सर्वक्षत्रांतक अर्थात क्षत्रियों का नाश करने वाला किसे कहा गया है यहाँ पे? Which Sarvakshatrantak is said to be the destroyer of Kshatriya? Mahapadmananda, Kharavela, Shashanka या फिर सिकंदर। सही विकल्प यहाँ पे क्या होगा? सही विकल्प महापद्मनंद। इसे जो है सर्वक्षत्रांतक, महापरांतक तमाम प्रकार के उदाहरण वो जो है ये उपाधियां धारण की थी। सर्वक्षत्रांतक का सभी क्षत्रियों का नाश करने वाला, पुराणों में इसका नाम उल्लेख किया गया था। महापद्म ने शिशुनाग वंश को उखाड़ फेंका, नंद वंश की नींव डाली, उसे सर्वक्षत्रांतक के रूप में जाना जाने लगा। सर्वक्षत्रांतक means the destroyer of all Kshatriya. This name was mention in the Purana. Mahapadmananda overthrew the Shishunaga dynasty and funded the founded the Nanda dynasty and he came to be known as the Sarvakshatrantak. Sikandar और पोरस के बीच प्रसिद्ध झेलम युद्ध या हाइडेस्पीसीज का युद्ध कब हुआ था? When was the famous battle of Jhelum और battle of Hydaspes between the Alexander and Porus fought? कब हुआ था? सही विकल्प का आप चुनाव कर लीजिए। 326 ईसा पूर्व। झेलम का युद्ध 326 ईसा पूर्व में यूनान के सम्राट अलेक्जेंडर the great, Sikandar महान एवं पोरस राजा पुरु के मध्य झेलम नामक नदी के पास हुआ। इस संग्राम में सिकंदर महान की विजय हुई थी। परिस्थितियों को देखते हुए सिकंदर महान ने पुरु राज्य उसे वापस दे दिया।
Battle of Jhelum in 326 BC, it was born between the Greek emperor Alexander the Great Alexander and King Porus. Near the river called Jhelum, Alexander the Great was victorious in this battle. Seeing the circumstances, Alexander the Great gave back in the kingdom of Puru to him. Jain धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? Who was the twenty fourth Tirthankar of Jainism? Parshvanath, Mahavir, Siddharth या फिर भद्रबाहु? कौन थे? तो ये महावीर जी थे। चौबीसवें तीर्थंकर वर्धमान महावीर का जन्म 540 ईसा पूर्व वैशाली के निकट कुंडग्राम में हुआ था। वह ज्ञात्रिक वंश के और मगध के शाही परिवार से संबंधित थे। Vardhaman Mahavira the twenty fourth Tirthankar was born in the 540 BC in the village of Kundagram near Vaishali. He belonged to the Gyatrik dynasty and was associated with the royal family of Magadha. Mahavir ने जैन धर्म में पुरुष से प्रतिपादित चार महाव्रतों में कौन सा पांचवां व्रत जोड़ा? Which of the four Mahavratas prescribed in Jainism was added by the Mahavira? अपरिग्रह, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अहिंसा। सही विकल्प क्या होगा यहाँ? सही विकल्प होगा ब्रह्मचर्य। ये पांच महाव्रत थे, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह। ब्रह्मचर्य को बाद में जोड़ा गया महावीर जी के द्वारा। अहिंसा का आप समझ रहे हैं, किसी के प्रति हिंसा नहीं होनी चाहिए, सत्य बोलना चाहिए, अस्तेय आवश्यकता से अधिक संग्रह नहीं करना चाहिए, ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए और सॉरी माफ करिए, अस्तेय का अर्थ चोरी नहीं करना और अपरिग्रह का अर्थ आवश्यकता से अधिक इकट्ठा करना नहीं चाहिए। महावीर ने किस भाषा में उपदेश दिया था? In which language did Mahavira preaches? Prakrit, Sanskrit, Hindi या फिर द्रविड़। महावीर ने किस भाषा में दिया था? कमेंट करके बताइए। यहाँ पे प्राकृत में उन्होंने दिया था। महावीर स्वामी ने अपने उपदेश खासकर प्राकृत भाषा में दिए हैं, जबकि वे अर्धमागधी पाली का भी उपयोग करते थे। Mahavir Swami give his sermons mainly in the Prakritic language while he also use the Ardhamagadhi and Pali. प्रथम जैन संगीति कहाँ आयोजित की गई? Where was the first Jain council held? Vallabhi, Vaishali, Pataliputra या पावापुरी। सही विकल्प क्या होगा? पाटलिपुत्र को अब यहाँ पे देखते हैं, उसका सही विकल्प क्या था? पाटलिपुत्र। प्रथम जैन संगीति का आयोजन हुआ था। प्रथम जैन सभा, प्रथम जैन संगीति का आयोजन 300 ईसा पूर्व में हुआ। शासनकाल यह सभा चंद्रगुप्त मौर्य के काल में हुई। स्थान पाटलिपुत्र में प्रथम जैन संगीति हुई। अध्यक्ष सभा स्थूलभद्र की अध्यक्षता में हुई। अध्यक्षता किसने किया था? स्थूलभद्र ने।
इसमें जैन धर्म के प्रधान भाग 12 अंगों का संपादन हुआ। प्रथम जैन सभा में जैन धर्म दिगंबर और श्वेतांबर दो भागों में बट गया। द्वितीय जैन सभा, द्वितीय जैन संगीति का आयोजन 512 ईस्वी स्थान में बल्लभी में हुआ। द्वितीय जैन संगीति देवर्षि क्षमा श्रवण की अध्यक्षता में धर्म ग्रंथों को अंतिम रूप से संकलित किया गया। First Jain Sabha, the first Jain council was held in 300 AD. Meeting took place during the period of Chandragupta Maurya. Location क्या थी इसकी? Location Pataliputra. The first Jain council took place in Pataliputra. Meeting was held under the chairperson of Sthulbhadra. In the main part of Jainism was edit 12 part in the first Jain assembly. Jainism was divided into two parts, Digambar and Shwetambar. Second Jain Sabha, the second Jain uh, council was held in 512 AD. The second Jain council was held in the स्थान क्या था? Vallabhi. Chairman Devarshi Kshama Shravan preside preside presided. The text finally compiled in the transcribe. Mahatma Buddha ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? Where did the Mahatma Buddha give the first sermon? Pataliputra, Shravasti, Sarnath या फिर बोधगया। सारनाथ में प्रथम उपदेश कहाँ पे दिया? सारनाथ में। सारनाथ में भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया। यहीं पर उन्होंने धर्म चक्र प्रवर्तन प्रारंभ किया था। प्रथम उपदेश को ही उनके धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है, अर्थात धर्म का पहिया चल पड़ा। It was in Sarnath that Lord Buddha gave the his first sermon. It was from here that he started the Dharma Chakra enforcement. Mahatma Buddha ने अपने उपदेश देने हो तो किस भाषा का प्रयोग किया? Which language did Mahatma Buddha आज use to preach? Pali, Sanskrit, Dravid या फिर hindi. सही दिया था इसमें पाली में, पाली में उन्होंने दिया। गौतम बुद्ध ने अपने व्याख्यान और अपनी शिक्षा में पाली भाषा का प्रयोग किया। यह शिक्षित अर्थात पुजारियों और पंडितों द्वारा बोली जाने वाली भाषा है। Gautam Buddha use Pali language in his lecture and in his teaching. It is language spoken by the educated priest and pandits. किसके शासनकाल में बौद्ध धर्म दो भागों में हीनयान और महायान में बट गया? Under whose reign Buddhism was divided into two parts, Hinayana and Mahayana. Ajatashatru, Ashoka, Kanishka या फिर काकवर्ण। सही विकल्प यहाँ पे क्या होगा? सही विकल्प होगा कनिष्क। राजा कनिष्क कुषाण साम्राज्य से थे। उनके शासन के दौरान था कि बौद्ध धर्म दो गुटों में विभाजित हो गया। महायान बौद्ध मानते थे कि बुद्ध एक देवता हैं, जबकि हीनयान बौद्ध मानते थे कि वे एक साधारण व्यक्ति हैं, एक दार्शनिक हैं, एक मार्गदर्शक हैं। King Kanishka was from the Kushan empire. It was during his rule that Buddhism was divided into two uh, two faction. Mahayana Buddhist believe the Buddha was a deity, while Hinayana Buddhist believe that he was an ordinary person.
कश्मीर में मार्तंड सूर्य मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? Who built the Martand sun temple in Kashmir? Didda, Sangram Raj, Lalitaditya Muktapida या फिर संग्राम राज। सही विकल्प क्या होगा इसका आप कमेंट करके बता सकते हैं। ललितादित्य मुक्तापीड। मार्तंड सूर्य मंदिर का निर्माण 8वीं शताब्दी ईस्वी में कारकोट राजवंश के तहत, ध्यान रखिएगा कारकोट राजवंश के तहत कश्मीर के तीसरे महाराजा ललितादित्य मुक्तापीड द्वारा करवाया गया था। The Muk-, the Martand Sun Temple was built in the 8th century at by AD by the Lalitaditya Muktapida, the third Maharaja of Kashmir under the Karkot dynasty. दोस्तों यहाँ आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि भारत में वर्तमान में 3 सूर्य मंदिर हैं। भारत में वर्तमान में 3 सूर्य मंदिर हैं। एक आपके उड़ीसा, अ, कोणार्क सूर्य मंदिर, एक आपका गुजरात का मोढेरा का सूर्य मंदिर और एक मार्तंड सूर्य मंदिर कश्मीर का। तो वर्तमान में 3 ये सूर्य मंदिर मौजूद हैं जिनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। एलिफेंटा गुफा मंदिरों का निर्माण किस राजवंश के शासनकाल में हुआ था? Elephanta cave temples were built during the reign of which dynasty? Pala, Chalukya, Chola, Rashtrakuta. किसके समय में हुआ था? कमेंट करके आप बताइए फटाफट। राष्ट्रकूटों के समय में हुआ था। एलोरा एलिफेंटा की गुफाओं का निर्माण राष्ट्रकूट शासकों द्वारा करवाया गया। इनका निर्माण ऊंची बेसाल्ट खड़ी चट्टानों की दीवारों को काटकर बनाया गया। यहाँ पर कैलाश मंदिर बड़ा फेमस है, जो खड़ी रॉक को काट, ऊपर पहाड़ है मान लीजिए इस तरह से, और इसको इस तरह डिजाइन करके काट दिया गया, इसमें मंदिर बना दिया गया ऊपर से नीचे की ओर। ठीक है, महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद जिले में लगभग 34 गुफाएं हैं जो जिले से 30 किलोमीटर दूर स्थित हैं। इन्हें यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया है। The cave of aloe vera elephant, sorry Ellora elephant were built by the Rashtrakuta rulers. They are constructed by cutting the wall of high basalt steep rocks. There are about the 34 cave in Aurangabad district of Maharashtra state, which are located 30 kilometers away from district. They have been declared a World Heritage Site by UNESCO. Mahabalipuram के रथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया? Who built the Rath temple of Mahabalipuram? Narasimhavarman प्रथम, नरसिंहवर्मन द्वितीय, महेंद्रवर्मन या फिर सिंह विष्णु। सही विकल्प होगा नरसिंहवर्मन प्रथम। इसका निर्माण नरसिंहवर्मन प्रथम ने कराया था। प्रारंभ में इस शहर को मामल्लपुरम कहा जाता था। It was built by Narasimhavarman प्रथम। Initially the city was called the Mahamallapuram, sorry Mamallapuram. स्थानीय स्वशासन किसके प्रशासन की मुख्य विशेषता थी? Local self government was main feature of whose administration? Chola, Chalukya, Rashtrakuta या फिर पाल। सही विकल्प होगा चोला। चोल शासकों की प्रमुख विशेषता उनकी स्थानीय स्वशासन, लोकल गवर्नमेंट, सेल्फ गवर्नमेंट की बात हो रही है, जिसमें ग्राम में स्वशासन की एक इकाई थी। यह व्यवस्था लोगों को आर्थिक और सामाजिक अपमान पर आधारित अधिकार देती है। समानता पे होना चाहिए यहाँ, अपमान नहीं होना। आर्थिक व्यवस्था लोगों को आर्थिक और सामाजिक यहाँ समानता होना चाहिए, समानता पर आधारित अधिकार देती है क्योंकि लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का यही मकसद होता है। The dominant feature of the Chola ruler was their local self government which had unit of self government in their village. The system gave people right to based on the economic and social, uh, economic and social equality. वह पुर्तगाली कौन था जिसने गोवा पर अधिकार किया था? Who was the Portuguese who took control of Goa? Francis de Almeida, Alfonso de Albuquerque, Vasco da Gama, Robert de Naveli. कौन था? Alfonso de Albuquerque. 1510 में अल्फांसो डी अल्बुकर्क गोवा का गवर्नर बना। वह गोवा का वास्तविक संस्थापक था, कहा जाए पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक था। यहाँ पर 1510 में उसने बीजापुर के आदिल शाह पर हमला कर उसे गोवा पर कब्जा कर लिया। तो गोवा को एक तरह से इसने स्टेबल किया और गोवा का पुर्तगालियों के साम्राज्य का गोवा पर वास्तविक संस्थापक यही था। पुर्तगालियों ने भारत निम्नलिखित में किस स्थान पर प्रथम दुर्ग का निर्माण किया था? At which of the following places did the Portuguese build the first fort in India? Ajit Diu, Kinnaur, Kochi या फिर गोवा। सही विकल्प होगा यहाँ पे पुर्तगालियों भारत में प्रथम दुर्ग, भारत में प्रथम भारतीय दुर्ग का निर्माण अल्फांसो द अल्बुकर्क इस समय गवर्नर था द्वारा 1503 में कोचीन में किया गया। The Portuguese built in the first fort in India, also India first European fort state in Cochin fifteen hundred, fifteen hundred three A D by Alfonso de Albuquerque. At इस time he was not a governor. राज्य अपहरण नीति सबसे पहले किस भारतीय रियासत पर लागू की गई थी? State abduction policy was first imposed on which Indian princely state? Satara, Jhansi, Awadh या फिर जौनपुर। सतारा को पहली बार शामिल किया गया और अंतिम इसमें अवध था। 1848 टू 1856 तक भारत के गवर्नर जनरल के रूप में डलहौजी द्वारा व्यापक रूप से पालन की जाने वाली एक विलय नीति है थी। This was a merger policy widely followed by the Dalhousie as the Governor General of India from 1848 to 1856. वह राष्ट्रीय नेता कौन था जिसने अंडमान के सेलुलर जेल की दीवारों पर भारत का इतिहास लिखा था? Who was the national leader who wrote the history of Indian on the wall of Cellular Jail in Andaman? कौन था? नंदलाल बोस, अंबेडकर जी, वीर सावरकर जी, ज्योतिबा फुले। सही विकल्प क्या होगा? वीर सावरकर। पूर्व रियासत नाहन अब किस राज्य का अंग है? The former princely state Nahan is now a part of which state? Punjab, Haryana, Uttaranchal या फिर हिमाचल प्रदेश।
हिमाचल प्रदेश का। नाहन भारत में हिमाचल प्रदेश का एक शहर है, सिरमौर जिले का मुख्यालय है। यह पूर्व सिरमौर रियासत की राजधानी थी। नाहन को तालाबों के शहर के रूप में भी जाना जाता है। Nahan is a city Himachal city, Nahan is a city of Himachal Pradesh in India, is the headquarter of Sirmaur district. It was the capital of the erstwhile princely state, princely state Sirmaur. Nahan is also known as the city of pond. Mahatma Gandhi द्वारा प्रथम कृषक आंदोलन कहां से प्रारंभ हुआ था? Where was the first peasant peasant movement started by the Mahatma Gandhi? यानी कि किस कृषक आंदोलन कहां से प्रारंभ किया? बारदौली, दांडी, चंपारण, वर्धा। सही विकल्प यहाँ पे क्या होगा? चंपारण में 1917 में पहला प्रारंभ किया गया। इनके द्वारा यह पहला सफलता भारत में प्रयोग था। महात्मा गांधी के नेतृत्व में बिहार के चंपारण जिले में सन 1917 को एक आंदोलन हुआ, इसे चंपारण सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है। गांधी जी के नेतृत्व में भारत में किया गया यह पहला सत्याग्रह था। Under the leadership of Mahatma Gandhi there was a movement in Champaran district in Bihar 1917. It is known as the Champaran Satyagraha. This was the first satyagraha carried out in India under Gandhi leadership. Indian Railway Conference Association ने रेलवे स्टेशन अयोध्या जंक्शन का नाम बदलकर क्या रखा है? Indian Railway Conference Association has renamed the railway station Ayodhya Junction Ayodhya Dham, Ramnagari, Ayodhyapuri, Shri Ram junction. सही विकल्प यहाँ पे क्या होगा? Ayodhya Dham. Indian Railway Conference Association ने एक बयान जारी करके उत्तर प्रदेश स्थित रेलवे स्टेशन का नाम अयोध्या जंक्शन से बदलकर अयोध्या धाम करने की घोषणा की। इस रेलवे स्टेशन का उद्घाटन 30 दिसंबर 30 दिसंबर को प्रधानमंत्री मोदी जी करेंगे। Indian Railway Conference Association has issued the statement and the announce the to change the name of the railway station located in Uttar Pradesh from Ayodhya Junction to Ayodhya Dham. The station will be inaugurated by the Prime Minister in December 30. केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की पहली महिला प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the first women chief of Central Industrial Security Force, CISF जिसे आप बोलते हैं? अरुणिमा सिन्हा, नीना सिन्हा, अवनी चतुर्वेदी या फिर अदिति सक्सेना। सही विकल्प का चुनाव कर लीजिए, नीना सिन्हा सिंह। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ की पहली महिला के रूप में मणिपुर कैडर की भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारी नीना सिंह को नियुक्त किया गया है। सिंह जुलाई 31 2024 तक सेवानिवृत्त तक इस पद पर बनी रहेंगी। Manipur cadre Indian Police Service IPS officer Neena Singh has been appointed as the first women of Central Industrial Security Force. Singh will continue in this post till July 31st, 2024 until retirement. Kotak Mahindra Bank का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the new chairman of Kotak Mahindra Bank? Rana Kapoor, Vineet Sinha, C S Rajan या फिर एस चंद्र।
कौन इसमें है? C S C M Rajan. Kotak Mahindra bank के पार्ट टाइम पार्ट टाइम अध्यक्ष के रूप में सी एस राजन की नियुक्ति को भारतीय रिजर्व बैंक ने अपनी मंजूरी दे दी। राजन वर्तमान में बैंक के स्वतंत्र निदेशक के रूप में कार्यरत हैं। उनकी नियुक्ति 1 जनवरी 2024 से प्रभावी है, 2 साल की अवधि तक चलेगी। The Reserve Bank of India has given it approval to appointment of C S Rajan as a part time chairman of Kotak Mahindra Bank. Rajan is currently serving as an independent director of the bank. His appointment, his appointment is effective from January 1st, 2024 and will last for a period of 2 years. LIC ने हाल ही में किसे चीफ रिस्क ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया है? Who has been appointed as a chief risk officer by LIC recently? Abhay Maken, S Sundar Radhakrishnan, Pratap Chandra Paikaria, Rekha Swaminathan. सही विकल्प क्या होगा यहाँ पर? एस सुंदर कृष्णन। भारतीय जीवन बीमा निगम ने एस सुंदर कृष्णन को चीफ रिस्क ऑफिसर नियुक्त किया है। उन्हें ने प्रताप चंद्र पाइकरिया का स्थान लिया है। Life Insurance Corporation of India has appointed S Sundara Krishna as a chief risk officer, replacing Pratap Chandra Paikaria. किस राज्य में कार्बी युवा महोत्सव 2024 का आयोजन किया जाएगा? In which state Karbi Youth Festival 2024 will be organised? Meghalaya, Gujarat, Maharashtra या फिर असम। सही विकल्प यहाँ पे क्या होगा? असम। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 17 जनवरी दो हज़ार, सत्रह जनवरी को असम के कार्बी आंगलोंग जिले में तारालांगसो दीफू में आयोजित होने वाले कार्बी युवा महोत्सव 2024 के स्वर्ण जयंती समारोह में भाग लेंगी। कार्बी युवा महोत्सव 2024 का स्वर्ण जयंती समारोह 12 से 19 जनवरी 2024 को आयोजित किया जाएगा। President Draupadi Murmu will participate in the Golden Jubilee celebration of the Karbi Youth Festival 2024 to be held at the Taralangso Diphu in Assam Karbi Anglong district in January 17. The Golden Jubilee celebration of Karbi Youth Festival 2024 will be held on January 12 to 1924. केंद्रीय कैबिनेट मंत्री ने किस देश में हाल ही में भारत के वाणिज्यिक दूतावास, महावाणिज्यिक दूतावास खोलने को मंजूरी दी? In which country did the Union Cabinet approve the opening of the Consulate General of India recently? France, Argentina, रूस या फिर न्यूजीलैंड। सही विकल्प क्या हो गया यहाँ? न्यूजीलैंड। नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में कैबिनेट ने न्यूजीलैंड के ऑकलैंड में भारत का महावाणिज्यिक दूतावास खोलने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी। ऑकलैंड में भारत का महावाणिज्यिक दूतावास खुलने से भारत और न्यूजीलैंड के रिश्तों में मजबूती आएगी। The Union Cabinet Chairman by Prime Minister Narendra Modi has approved the proposal of open the Consulate General of India in Auckland.
New Zealand. The opening of Consulate General of India is Auckland will further strengthen the relation between India and New Zealand. Bharat के पहले एआई सिटी के रूप में किस शहर को विकसित किया जा रहा? Which city is being the developed as a India India's first AI city? Lucknow, Jaipur, Chennai या फिर कोलकाता? सही विकल्प क्या होगा इसका? लखनऊ। नवाबों का शहर के नाम से मशहूर लखनऊ शहर को भारत के पहले एआई सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा। नोएडा पहले से ही IT केंद्र के रूप में उभरा है। इसी की तर्ज पर अब लखनऊ जैसे टीयर टू शहरों का भी विकास आईटी हब के रूप में किया जा रहा। Lucknow also known as the city of Nawab Nawabs will be developed as the India's first AI city. Noida has already emerged as a hub of IT. On the same line, now tier 2 cities like Lucknow are also being developed as the IT. विश्व टेस्ट चैंपियनशिप में सर्वाधिक रन बनाने वाले भारतीय बल्लेबाज कौन बने हैं? Who has become the highest run scorer in the World Test Championship? Rohit Sharma, KL Rahul, Virat Kohli, Ajit Rahane. सही विकल्प विराट कोहली। विश्व टेस्ट चैंपियनशिप में सर्वाधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए। दक्षिण अफ्रीका क्रिकेट टीम के खिलाफ जारी टेस्ट सीरीज के पहले मैच में यह नाम अपने यह कीर्तिमान अपने नाम किया है। Virat Kohli has become the highest run scorer in the World Test Championship. This new record was made in the first match of the ongoing test series against the South African cricket team. हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस स्टेल्थ गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर को शामिल किया गया है? Which stealth guided missile destroyer was recently inducted into the Indian Navy? INS Imphal, INS Chakra, INS Dhwaj, INS Kavaratti. सही विकल्प होगा आईएनएस इम्फाल। भारतीय नौसेना हाल ही में strength latest stealth guided missile destroyer Imphal को शामिल किया गया है। रक्षा मंत्री जी ने की मौजूदगी में इसे नौसेना में शामिल किया गया। आईएनएस इम्फाल पहला वारशिप है जिसका नाम उत्तर पूर्व के एक शहर के नाम पर रखा गया है। इसका डिजाइन युद्धपोत डिजाइन ब्यूरो द्वारा तैयार किया गया। इसका निर्माण मझगांव डॉक लिमिटेड मुंबई में है, उसके द्वारा किया गया। The latest stealth guided missile destroyer Imphal has recently been inducted into the Indian Navy. It was inducted into the Navy in the presence of Defense Minister Rajnath Singh. INS Imphal is the first warship to be named after a city in the Northeast. It has been designed by the Warship Design Bureau and constructed by the Mazagon Dock Limited, Mumbai. इस सीरीज का आखिरी प्रश्न है हमारा, टेक्नो स्मार्टफोन ने हाल ही में किससे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? Who was the who has recently been appointed, sorry, who has recently been appointed by the Tecno smartphone as its brand ambassador?
आलिया भट्ट, दीपिका पादुकोण, रणबीर कपूर या फिर विराट कोहली। सही विकल्प है दीपिका पादुकोण। प्रीमियम वैश्विक स्मार्टफोन ब्रांड टेक्नो को अपने भारतीय सुपरस्टार दीपिका पादुकोण को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। यह कदम उपभोक्ताओं की जरूरतों को ध्यान रखते हुए इनोवेशन प्रदान करने के लिए उठाया गया। टेक्नो मोबाइल शेंजेन चीन में स्थित एक चीनी मोबाइल निर्माता है। Tecno premium global smartphone brand has appointed Indian superstar Deepika Padukone as a brand ambassador. This step has been taken keeping in mind the need to of consumer and provide the innovation. Tecno Mobile is a Chinese mobile phone manufacturer based on the Shenzhen in China. तो यहाँ पर दोस्तों हमारी यह टेस्ट सीरीज पहला मॉक टेस्ट यहाँ पे समाप्त हो रहा है और ये 50 प्रश्न थे। आशा करता हूँ आप सभी के लिए काफ़ी ये लाभकारी सिद्ध होगा। मिलते हैं हम किसी अगले मॉक टेस्ट को लेके। यहाँ पर हमने इतिहास के प्रश्नों को कवर किया और करंट अफेयर्स। हम प्रयास करेंगे कि जितनी भी हमारी वीडियो आए उसमें कुछ प्रश्न करंट अफेयर्स के होंगे और कुछ स्टैटिक पोर्शन से होंगे, दोनों मिला के हम चलेंगे। इस प्रकार से बहुत जल्दी आपकी एक शानदार तैयारी हो जाने वाली है। मिलते हैं नए वीडियो में अपने दूसरे मॉक टेस्ट में। तब तक के लिए धन्यवाद और ढेर सारी शुभकामनाएं।